और आप सबीका बहुत स्वागत करता हूं तो आज का हमारा सेशन है माइक्रो एकुलिबरियम क्या होता है क्लास कंजूमर एकुलिबरियम को समझने के पहले हमें सबसे पहले इन दोनों वर्ड को समझना होका consumer क्या होता है and equilibrium क्या होता है तो शुरुआत करते हैं आज के हमारे session की और सबसे पहले समझते हैं एक छोटी सी story से हम consumer का meaning यहाँ पर आज समझने वाले हैं suppose आप अपनी family के साथ में market में shopping करने के लिए जा रहे हैं अब आपके पास यहाँ पर कई option है कई shops आपके सामने हैं जहां से आप यहाँ पर purchasing कर सकते हैं शौपिंग कर सकते हैं suppose आपने इन में से किसी एक shop को यहाँ पर select किया और वहाँ पर आप जाते हैं और जब आप shop में जाते हैं तो आपको भुक लग रहे हैं तो आपने हाँ पर biscuit को consume करने के बारे में एक decision लेना start किया लेकिन आपके पास वहाँ पर एक और option था कि आप ice cream को भी purchase कर सकते हैं और एक और option आपके पास में है कि आप chocolate को भी वहाँ पर purchase कर सकते हैं तो तीन option आपके सामने आते हैं और इन तीनों ही option में आपको चाहिए biscuit को purchase करें आइस cream को purchase करें और पर आप चोकलेट को purchase करें आपको purchase करने के लिए money की requirement होती है तो आप अपनी income को इन product को purchase करने में spend करना च उससे अपनी जो आपको भुक लग रही है उसको आप यहाँ पर satisfy करेंगे अब आप देखिए जब आपके पास में तीन अलग अलग option थे तो आपने decision लिया यह decision लिया कि तीनों ही product में से कौन सा product आपको ज़्यादा यहाँ पर satisfied करेगा आपको ज़्यादा satisfaction देके जाएगा तो in short हम यहाँ पर इसा कह सकते हैं कि consumer होता कौन है तो अगर हम definition के बात करते हैं तो a consumer is the main decision maker of consumption pattern. A consumer is one who buys goods and services for satisfaction of wants. He takes decision with regard to the kind of goods to be purchased in order to satisfy his wants. The main objective is to get maximum satisfaction from spending his income on various goods and services. Summary के रूप में मैं सा कह सकते हैं कि consumer एक decision maker होता है उसे decision लेना होता है. वो goods and services को purchase करता है उसको buy करता है. क्यों करता है क्योंकि वो अपनी wants को satisfy करना चाता है. वो अपनी need को satisfy करना चाता है. Supposh आपको प्यास लग रही हैं. तो आपको पानी पीना है या आपको coldry पीना है. तो यह आपको decision लेना होगा. फिर आप उसको purchase करते हैं उसको आप consume करते हैं और क्यों consume करते हैं को कि आपको अपनी प्यास को यहाँ पर कम करना है आपको अपनी प्यास को बुझाना है तो यह आपकी क्या है wants है और आप उससे maximum satisfaction किस तरह से प्राप्थ कर सकें आपको उसके बारे में यहाँ पर decision लेना होता है जैसे अभी आपको example में दिख रहा है कि आपके सामने तीन option थे biscuit को भी आप यहाँ पर consume कर सकते थे आइस्क्रिम को भी आप यहाँ पर consume कर सकते थे या फिर चौकलेट करके भी आप अपनी भुग यहाँ पर satisfy कर सकते थे शान कर सकते थे लेकिन आपने decision लिया और आपने decision लिया कि आप चौकलेट को consume करेंगे क्यों क्यों कि आपको उससे ज़्यादा satisfaction मिलता है तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि जब consumer यहाँ पर अपने satisfaction level को maximize करने की कोशिश करता है तो यह होता case है देखिए एक और छोटी से story चोटा सा image में आप सभी के साथ में हाँ पर share किया है आप सभी को यह पता होना चाहिए कि हमारी जो economy है वहाँ पर resources जो होते हैं वो limited होते है suppose आपके पास money है तो money भी हमारे पास में एक resources है और इस resources का use करके हम हमारी जो need होती है हमारे जो wants होती है हम उसको satisfy करने की कोशिश करते हैं तो resources क्या होते है वो limited होते हैं चाए हो natural resources हो अगर हम बात करते हैं land की तो land भी resources है वो भी limited है मचीन की बात किरते हैं, मचीन भी हाँपर रिसोर्से से वो भी लिमिटेड है मनी वो भी लिमिटेड है तो कैसे एक consumer अपने लिमिटेड रिसोर्से से अपने satisfaction को maximize कर सकता है उसके लिए हमें हाँपर कुछ rules and कुछ principles को follow करना होता है तोकि आप सभी कोई पता होना चाहिए कि resources are limited and wants are unlimited resources limited हैं और हमारे जो wants से, हमारे जो needs से, हमारे जो आवश्रक्ता हैं वो unlimited होती है, तो कैसे हम, कैसे consumer अपने limited resources की help से अपनी unlimited wants को satisfy करता है, उसके लिए कुछ principles, कुछ laws हैं जो हमें follow करने हैं, तो दो main approach हैं, जिससे हम यहाँ पर यह समझ सकते हैं कि कैसे consumer अपनी satisfaction है, उसको maximize कर सकता है, एक approach का नाम है cardinal utility approach, जिससे हम यहाँ पर martial utility analysis भी कहते हैं या हम उसको marginal utility analysis भी कहते हैं, और डूसरी approach का नाम है ordinal utility approach, जिससे हम यहाँ पर indifference curve analysis और hixen analysis method भी कहते हैं, तो आज की session में हमने इतना समझा कि consumer क्या होता है, और consumer अपनी wants को satisfy करने के लिए goods and services को purchase करता है, next video में हम यहाँ पर इसको continue करेंगे कि cardinal utility approach क्या होती है और ordinal utility approach क्या होती है तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं, next video में thank you very much